हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में फ्रंट पार्ट का वीडियो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी प्रिंसेस कट का। तो ये बैक नेक डिज़ाइन है, मैं पहले ही आप लोगों के साथ इसका वीडियो शेयर कर चुकी हूँ। अगर आपने नहीं देखा है तो इसका लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, आप देख के इसे बना सकते हैं। ये थर्टी फोर साइज़ का बैक पार्ट है, बोट नेक का डिज़ाइन है। तो इसी का फ्रंट पार्ट मैं शेयर करूँगी आप लोगों के साथ। तो सबसे पहले अस्तर के कपड़े को हम इस तरीके से फोल्ड करके रख लेंगे। मैंने यहाँ पर कपड़े के बंद भाग को अपनी तरफ रखा है, आप खुले भाग से भी इसकी कटिंग कर सकते हैं। एक लाइन ड्रॉ करके नीचे से कपड़े को सीधा कर लेना है। बैक पार्ट की टोटल लंबाई मैंने रखी थी चौदह इंच। फ्रंट पार्ट में आपको लेना है हाफ इंच बढ़ाकर। तो यहाँ पर देखिए मैंने अपनी तरफ से हाई हुक की पट्टी का हाफ इंच एक्स्ट्रा लिया है और अब मैं ले रही हूँ टोटल लंबाई। टोटल लंबाई आपको रख मैं यहाँ पर रख रही हूँ साढ़े चौदह इंच। तो आप जितनी भी लेंथ रखते हैं फ्रंट पार्ट की उसमें हाफ इंच बढ़ा कर लीजिएगा प्रिंसेस कट के लिए। अब हमने यहाँ पर शोल्डर एंड आर्म होल की मार्किंग कर देनी है। शोल्डर लिए हैं सात इंच थर्टी फोर साइज़ के लिए, आर्म होल लेने हैं सात इंच। इस तरीके से शोल्डर एंड आर्म होल की मार्किंग कर ली है। चेस्ट का चौथा भाग यहाँ पर लेंगे साढ़े आठ इंच और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रखा है मैंने मार्जिन के लिए। मार्जिन आप दो इंच का भी रख सकते हैं। नीचे कमर की तरफ से मेजरमेंट लेंगे, कमर है अट्ठाईस इंच, उसका फोर्थ पार्ट लेंगे सात इंच और डेढ़ इंच लिया है एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए। ये मार्जिन वाली लाइन हो गई और ये फिटिंग की लाइन हो गई। अब हमें आर्म होल का शेप दे देना है। तो अभी मैं यहाँ पर सिंपल इस तरीके से शेप दे रही हूँ। इसके बाद अब हमें मार्किंग करनी है नेक के लिए और यहाँ पर सबसे पहले हम हाफ इंच शोल्डर को डाउन रखेंगे बोट नेक ब्लाउज़ में। इसके बाद हमें मेज़रमेंट लेना है यहाँ पर नेक के लिए। नेक की जो विड्थ है वो लेनी है चार इंच। आपने जितनी बैक पार्ट में रखी थी उतनी ही नेक विड्थ आपको यहाँ पर भी लेनी है। इसके बाद नेक की जो लंबाई है वो रख रही हूँ मैं इसमें साढ़े चार इंच। आप साढ़े पाँच इंच तक ले सकते हैं, ज़्यादा आपको डीप नहीं लेना है बोट नेक में। इसके बाद हमने यहाँ पर बोट नेक का शेप देना है, ज़्यादा फैलाना भी नहीं है आपको, नहीं तो नेक आपका आगे से लूज़ हो जाएगा। तो जैसा हम बोट नेक का शेप देते हैं उसी तरीके से आपको यहाँ पर शेप देना है। प्रिंसेस कट के लिए यहाँ से मार्किंग की करनी है हमें विड्थ में तीन इंच, चौड़ाई में नीचे से लिया है मैंने तीन इंच, ऊपर से टक्स पॉइंट आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग लीजिएगा। मैंने इसमें रखा है साढ़े दस इंच और यहाँ पर हम लेंगे सवा, नीचे से तीन इंच लिया था, यहाँ पर सवा तीन इंच लेना है और इस लाइन को नीचे की तरफ मिला देंगे इस तरीके से। ये देखिए। इसके बाद हमने यहाँ पर शेप दे देना है। तो कहीं इसमें आपको प्रॉब्लम आती है अगर शेप देने में तो आप इसमें स्केल से भी शेप दे सकते हैं। नीचे से मैंने टक्स का जो विड्थ है वो रखा है डेढ़ इंच और लेंथ में इसे लिया है दो इंच। तो देखिए आपको इस तरीके से स्केल से ही इसे मिला देना है अगर आप शेप नहीं दे पाते हैं तो। तो ये मैंने प्रिंसेस कट का शेप दे दिया है।
अब हमने पौना एक इंच अंदर की तरफ मार्क करना है। जब भी आप बोट नेक या कॉलर ब्लाउज़ बनाते हैं तो आर्म होल आपको अंदर की तरफ इस तरीके से मार्किंग करनी है, पॉइंट सेवन फाइव इंच अंदर की तरफ, और इसी मार्किंग से आपको आर्म होल की गुलाई करनी है। क्योंकि इसमें हमारे शोल्डर ज़्यादा रहते हैं तो इस तरीके से मार्किंग की जाती है। इसके बाद आपको आर्म होल तरफ से एक इंच और नीचे कमर की तरफ से दो इंच एक्स्ट्रा बढ़ा लेना है प्रिंसेस कट की कटिंग के लिए। तो मैंने यहाँ पर मार्किंग कंप्लीट कर ली है। ये देखिए, साइड से मैंने मार्जिन के अलावा एक्स्ट्रा पार्ट यहाँ पर लिया है प्रिंसेस कट की कटिंग के लिए। हाफ इंच ऊपर की तरफ करते हुए आपको मार्किंग करनी है इस तरीके से और इसे कट कर देना है। इसके बाद हमने पूरे ही जहाँ जहाँ से मार्किंग की हुई है वहीं से इसे कट कर देंगे इस तरीके से। अब हमने यहाँ पर स्लीव्स की कटिंग करनी है। तो स्लीव्स कट करने के लिए कपड़े को इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। आप अपनी पसंद से स्लीव्स कटिंग कीजिएगा, जैसी भी आपको रखनी है, बड़ी या छोटी। मैं यहाँ पर साढ़े चार इंच की लंबाई में स्लीव्स कट कर रही हूँ। तो इतना फैब्रिक लेते हुए बाकी फैब्रिक को हम कट कर लेंगे और बैक पार्ट का आर्म होल नाप कर मैं स्लीव्स की कटिंग करूँगी। तो आ, आप चाहें तो देखिए यहाँ पर ऊपर से नीचे तक पूरा आर्म होल नाप सकते हैं। मैं सिर्फ ये ऊपर से मार्जिन का पार्ट छोड़ के नीचे से मार्जिन का पार्ट छोड़ के जो आर्म होल बचता है उसे नाप रही हूँ। तो यहाँ पर ये आ रहा है पौना सात इंच। सात इंच नाप लेंगे और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा बढ़ा लेंगे मार्जिन का। स्लीव्स को, स्लीव्स का जो कपड़ा है उसे अच्छे से फोल्ड कर लेंगे किनारे से ताकि ऊपर नीचे ना हो। और बंद भाग को मैंने अपनी तरफ रखा है। साढ़े चार इंच ली है स्लीव्स की लंबाई। इसके बाद मैंने यहाँ पर आर्म होल नाप कर लिया है। उसके बाद हमने स्लीव्स का शेप दे देना है। ढाई इंच पर मैंने इसे डाउन किया है। डेढ़ इंच एक्स्ट्रा बढ़ा लिया है मार्जिन का। नीचे मोरी का नाप नाप के और डेढ़ इंच मार्जिन का एक्स्ट्रा लेकर आपको स्लीव्स का पैटर्न कट कर लेना है। तो अगर आप बड़ी स्लीव्स बना रहे हैं तो आप तीन से साढ़े तीन इंच तक डाउन कर सकते हैं। छोटी स्लीव्स के लिए ढाई इंच ही डाउन करना है आपको। हाफ इंच अंदर की तरफ मार्क करते हुए स्लीव्स का फ्रंट पार्ट का गहराई कट कर देंगे। साथ ही साथ इसमें मार्किंग भी कर लेंगे ताकि स्लीव्स को जोड़ते समय आपको ध्यान रहेगा कि ये वाला पार्ट आपको फ्रंट में ही लगाना है। तो सारे ही पार्ट मेरे यहाँ पर कटिंग हो गए हैं। अब मैं इसे मेन कपड़े पर रखते हुए कट कर लूँगी। तो पहले आपको सारे पैटर्न बचे हुए कपड़े पर रख कर देख लेने हैं, कहाँ से कौन सा पैटर्न निकल रहा है, उसी प्रकार यहाँ पर कटिंग करेंगे।
सारे ही पार्ट मैंने यहाँ पर कट कर लिए हैं। अब हम करेंगे इसकी स्टिचिंग। तो इस तरीके से मेन कपड़े के साथ अस्तर के कपड़े को साथ में अटैच करेंगे। सभी पार्ट हमने इसी तरीके से अटैच कर लेने हैं। साइड वाला पार्ट स्टिच हो गया है अस्तर के साथ। इसके बाद मेन फैब्रिक ये जो फ्रंट पार्ट है इसे भी लेंगे और इसी तरीके से स्टिच कर देंगे। इसके बाद एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देंगे। दूसरा पार्ट भी हमें इसी तरीके से तैयार कर लेना है। ये देखिए, दोनों पार्ट मैंने यहाँ पर तैयार कर लिए हैं। अब हमें प्रिंसेस कट वाले पार्ट को साथ में जोड़ना है, तो आप इसे नीचे से ही जॉइंट कीजिएगा। दोनों पार्ट मैं यहाँ पर नीचे से ही अटैच कर रही हूँ, ऊपर से नहीं करना होता है। ऊपर से कोई भी पार्ट बड़ा छोटा हो रहा है तो इसे छांट करके बराबर कर सकते हैं आप, पर यह अटैच नीचे से ही होगा। दूसरा वाला पार्ट भी मैं आपको अटैच करके दिखाती हूँ। यहाँ पर इस तरीके से अटैच करना है। तो दोनों ही पार्ट मैंने यहाँ पर अटैच कर दिए हैं और एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट भी कर दिया है। इसके बाद हम यहाँ पर हाई हुक की पट्टी अटैच करेंगे। तो हाई हुक की पट्टी आप अपनी पसंद से किसी भी तरफ लगा सकते हैं। जहाँ से भी आपको हुक लगाने में इजी लगता है आप उस तरफ इसे अटैच कर सकते हैं। मैंने देखिए इस तरफ इसे अटैच किया है और इस तरीके से हाई की पट्टी मैंने यहाँ पर बना ली है। हाई की पट्टी लगाने के बाद अब मैं यहाँ पर लगा रही हूँ हुक की पट्टी। हुक की पट्टी को दोनों ही पट्टियाँ मैंने दो इंच की विड्थ में कट की थी और हुक की पट्टी को मैंने डबल फोल्ड करके लिया है। एक सिलाई पट्टी को इस तरफ करते हुए पट्टी के ऊपर लगा ली है और ये पैटर्न मेरा कंप्लीट हो गया है। बराबर करके चेक कर लेंगे। अब हमने यहाँ पर गले की पट्टी तैयार करनी है। ये नीचे कमर की पट्टी कट की मैंने। अब तिरछे में उरेब में कटिंग करनी है हमें गले की पट्टी। गले की पट्टी कभी भी आप सीधे में ना लगाएं, उससे फिनिशिंग नहीं आती है। आप इसे उरेब में कट करें, यानी कि तिरछी पट्टी।
इस तरीके से जॉइंट कर लेंगे अगर पट्टी छोटी है तो, और एक पैर का मार्जिन कवर करते हुए पट्टी को अटैच कर लेंगे। इसके बाद हमने छोटे छोटे कट यहाँ पर लगा देने हैं। फिर एक सिलाई पट्टी को इस तरफ करते हुए पट्टी के ऊपर लगा लेनी है। अब हमने पट्टी को कर लेना है अंदर की तरफ फोल्ड। फोल्ड करने से पहले छोटे छोटे कट आप लगा सकते हैं, इससे फोल्ड करने में आसानी रहती है। और इस तरीके से मैंने यहाँ पर इसे फोल्ड कर दिया है। अब ये गला बनके तैयार हो गया है। इसके बाद मैं दूसरा गला भी तैयार कर लेती हूँ। ये देखिए, दोनों नेक तैयार करने के बाद इसे आप एक के ऊपर रख कर एक चेक कर लें कि कहीं से कोई पार्ट बड़ा छोटा तो नहीं हो रहा है। अगर हो रहा है तो नीचे से छांट करके बराबर कर सकते हैं। कमर पट्टी की चौड़ाई डेढ़ इंच के लिए है। इसे डबल फोल्ड करते हुए अटैच किया है मैंने। सिंगल फोल्ड में भी कर सकते हैं, नीचे आप तुरपाई भी कर सकते हैं। मैंने सिलाई लगा दी है। दूसरे वाले पार्ट पर भी मैं कमर पट्टी को अटैच कर लूँगी इसी तरीके से। तो देखिए, मैंने फ्रंट पार्ट तैयार कर लिया है। इसके बाद मैं स्लीव्स तैयार कर रही हूँ। तो स्लीव्स को सिंपल आप नीचे की तरफ से सीधा रख लें और अस्तर वाले कपड़े को इसके ऊपर रख कर यहाँ पर हम आधा इंच का मार्जिन कवर करते हुए सिलाई लगाएंगे। कपड़े के एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देंगे और एक सिलाई अस्तर के कपड़े को इस तरफ करते हुए अस्तर वाले पार्ट पर लगाएंगे। इसके बाद हमने इसे पलट करके अंदर की तरफ कर देना है। एक सिलाई ऊपर फिनिशिंग की लगा लेनी है। इसके बाद अब हमने यहाँ पर सिलाई लगानी है और जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे कट करके निकाल देंगे। दोनों स्लीव्स मैंने तैयार कर ली है। इसके बाद अब हमें शोल्डर जॉइंट करने हैं। तो आगे गले की तरफ से बिल्कुल बराबर रखना है शोल्डर को और यहाँ पर सिलाई लगाकर इसे अटैच करना है। तो अच्छे से बराबर रखते हुए हमने इसे अटैच कर देना है इस तरीके से और डबल सिलाई लगा लेनी है। अब मैं एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करने के लिए बैक पार्ट का सेंटर मार्क कर रही हूँ। उसके बाद इसके ऊपर फ्रंट पार्ट रखते हुए चेक करूँगी कहीं से कोई पार्ट बड़ा छोटा तो नहीं हो रहा है। जहाँ से मुझे लग रहा है हल्का हल्का मैं इसे छाँट रही हूँ, ज़्यादा कटिंग नहीं करेंगे। ये देखिए, आर्म होल जो निकल रहा था उसे मैंने कट कर लिया है, बराबर कर दिया है। यहाँ से भी छाँट कर थोड़ा बराबर कर लेंगे। इसके बाद ही स्लीव्स को अटैच करेंगे। तो कट यहाँ पर गहराई वाला जो पार्ट है वो फ्रंट में रखते हुए सेंटर से हमने स्लीव्स को अटैच करना है। ये देखिए, एक तरफ से मैंने कर लिया है इसे अटैच। अब मैं दूसरी तरफ से भी इसे अटैच कर रही हूँ। सेंटर से ही अटैच करेंगे स्लीव्स को।
दोनों तरफ की स्लीव्स अटैच हो गई है। अब हमने स्लीव्स के जो जॉइंट है, जॉइंट से जॉइंट मिलाते हुए हमने इसे अटैच कर देना है और यहाँ से भी हमने इसे इसी तरीके से स्लीव्स का जो जॉइंट है वहाँ से इसे मिलाते हुए अटैच करेंगे। ब्लाउज़ की सीधी तरफ एक सिलाई लगाएंगे इस तरीके से। इसके बाद हमने यहाँ पर इसे उल्टा कर देना है मेन फिटिंग लगाने के लिए। तो एक सिलाई सबसे पहले मैं कॉर्नर की यहाँ पर लगाऊंगी इस तरीके से, दोनों तरफ लगा लेंगे। अब हमने चेस्ट टू वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है। दूसरी तरफ से आप हाई की पट्टी को छोड़ते हुए मेजरमेंट लीजिएगा। चेस्ट का लिया है साढ़े आठ इंच, कमर का लिया है सात इंच, स्लीव्स का नीचे का बॉटम का लिया है छः इंच। इसी तरीके से दूसरी तरफ का पार्ट भी फिटिंग करेंगे और ये ब्लाउज़ का डिज़ाइन बनके कंप्लीट हो गया है। तो फ्रेंड्स, आपको आज का मेरा ये वीडियो कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।